अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका Javed Iqbal. अच्छा जी, पिछले चंद वीडियोस के अंदर मैंने विंटर vegetables को ग्रो करने का पूरी एक सीरीज़ रिकॉर्ड करवाई थी वीडियोस के अंदर, जिसमें ग्रो बैग को कैसे फिल करते हैं, कौन सी मिट्टी उसमें डालते हैं, ये सारी चीज़ें ऐड की थी। फिर जो विंटर वेजिटेबल के सीड्स हैं उनकी कैटेगरीज़ के हिसाब से मैंने मुख्तलिफ वीडियोस में अपलोड किया था। उन वीडियोस के नीचे कुछ आप लोगों के बड़े वैल्यूएबल क्वेश्चंस थे जिसका मैंने सोचा कि आपको मैं रिप्लाई कर दूं। अच्छा, उसमें मिट्टी के बारे में था, वाटरिंग के बारे में था, मिट्टी कैसी होनी चाहिए, पानी कब कैसे कितना लगाना चाहिए। उसके बाद फर्टिलाइज़र के बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस थे। सीड्स की जो वो है कि जी उसको सोक करना चाहिए, कौन से सीड को हम पानी में भिगोएं, कौन से को ना भिगोएं। और आखिरी क्वेश्चन था कि जी कौन से पौधों की पनीरी बनानी चाहिए, सब्जियों के बीजों की, और कौन सी नहीं बनानी चाहिए। तो शॉर्टली मैं कोशिश करूंगा कि अगले पाँच मिनट के अंदर इसको डिटेल से आपको बता दूं। इस वीडियो को आपने कंप्लीट देखना है, अपने पास सेव कर लेना है, ये आपको बहुत हेल्पफुल होने वाली है। सबसे पहली चीज़ है जी मट्टी। मट्टी मैं हमेशा कहता हूँ कि मट्टी के अंदर तीन खसूसियात होनी चाहिए, rich, soft and well draining. जब मैं कहता हूँ rich, well draining and soft, इसका मतलब ये है कि जब उसके अंदर आप पौधा लगाएं तो सब्जियां स्पेशली, तो उसकी जो नरम नाजुक जड़ें हैं वो इजीली और हैप्पीली ग्रो कर सके और मट्टी सॉफ्ट होगी। इसको कैसे बनाते हैं ये मैं आपको बताता हूँ। दूसरी होगी उसके अंदर रिच हो। रिच से मुराद ये है कि मिट्टी के अंदर इतने न्यूट्रिएंट्स या इतनी खुराक हो कि वो एक सीज़न की सब्जियां या फूल जो भी हम लगाते हैं मिट्टी के अंदर, वो इजीली अपनी खुराक लेके अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट कर सके। तीसरी चीज़ है जी वेल ड्रेनिंग। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। वेल ड्रेनिंग मिट्टी का मुराद ये है कि जब आप उसको पानी दें, आप समझें कि ये गमला है, अगर आपने उसको पानी दिया है तो पानी पूरी मिट्टी को गीला करते हुए नीचे से जो उसका ड्रेन होल होता है वहाँ से एक्सेसिव वाटर ड्रेन हो जाए। अगर पानी उसके अंदर से ड्रेन नहीं होगा, पानी अंदर रुक जाएगा तो जड़ें ख़राब हो जाएंगी। और अगर पानी ऊपर ही रह जाता है और नीचे जड़ों तक नहीं जाता, पूरी मिट्टी को गीला नहीं करता, तो उससे भी पौधे की इफेक्ट होती है, जो ग्रोथ होती है। ये तीनों चीज़ें हमें कैसे अचीव होंगी, मैं हमेशा बताता हूँ कि मिट्टी रेतली हो नंबर वन, और भालू मिट्टी आपने सुना होगा जिसको भल भी कहते हैं, भालू मिट्टी भी कहते हैं, रेतली मिट्टी भी कहते हैं। ये वो होती है जो जब भल सफाई होती है नहरों से तो उसको निकालते हैं। ये हमें इजीली मिल जाती है नर्सरी से। नर्सरी वाले यही मिट्टी नॉर्मली यूज़ करते हैं। ये इसके अंदर चूँकि रेत का एलिमेंट होता है, तो वो पानी को नीचे तक ड्रेन करने में, ड्रेनेज उसका बेहतर करने में हेल्प आउट करती है। अगर चिकनी मिट्टी होगी तो पानी ऊपर रुक जाएगा और नीचे नहीं जाएगा। अच्छा, दूसरी चीज़ आपने इसके अंदर ऐड करनी है, 50% ये रेतली मिट्टी होगी, 50% आपने इसके अंदर ऐड करनी है ऑर्गेनिक मैटर। ऑर्गेनिक मैटर जब हम कहते हैं तो वो मिट्टी को सॉफ्ट करता है और वाटर रिटेंशन बेहतर करता है। अगर सिर्फ रेतली मिट्टी होगी तो पानी उसमें से ड्रेन होगा और वो जल्दी खुश्क हो जाएगी। और अगर उसके अंदर हम कोई ऑर्गेनिक मैटर डालते हैं तो वो पानी की रिटेंशन उससे बेहतर हो जाती है। वो कौन सा हो सकता है? वो तीन चीज़ें हमें मार्केट में अवेलेबल है। Number one, vermi compost. Vermi compost के ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियोस में बता चुका हूँ कि ये अर्थ वर्म्स होते हैं जिनको हम काउ डंग या गोबर खिलाते हैं। ये रेड विंगलर नाम के अर्थ वर्म्स होते हैं, जो उसके अंदर से जब प्रोसेस होके वो गोबर निकलता है तो वो ब्लैक गोल्ड हम gardening की लैंग्वेज में उसको कहते हैं। वो सबसे अच्छा ऑर्गेनिक मैटर है। थोड़ा सा कंपैरेटिवली महंगा होता है, लेकिन अगर आप वन टाइम उसको यूज़ कर लें तो उसका रिज़ल्ट आपको उससे ज़्यादा अच्छा मिलता है, यानी कि वो उसकी वैल्यू आपको पूरी हो जाती है। नंबर दो, ऑर्गेनिक कंपोस्ट। ऑर्गेनिक कंपोस्ट क्या होती है? जो हमारा किचन वेस्ट होता है, जो फ्रूट वेस्ट होता है, सब्ज़ी मंडियों के अंदर हो गया, फ्रूट मंडियों के, उसको जब डीकम्पोज करते हैं तो तीन चार महीने के प्रोसेस से नेचुरली, और अगर उसको स्पीड अप किया जाए डीकम्पोज़र डाल के, तो वो ऑर्गेनिक कंपोस्ट मिलती है। वो भी बहुत अच्छा ऑर्गेनिक मैटर होता है। तीसरा हो जाता है जी पत्तों की खाद जो नेचुरल होती है। आप नेचर को देखें, जो दरख्त हैं वो अपने पत्ते खुद गिरा के अपनी खुराक तैयार करते हैं, बट उस that is a slow process. तीन चार महीने छः महीने के अंदर वही पत्ते जो हमें गिरे हुए पत्ते हार्ड फॉर्म में होते हैं, जब वो मिट्टी के साथ मिक्स होते हैं, अपने दरख्त से टूट जाते हैं, तो उसकी डीकम्पोजिशन स्टार्ट हो जाती है। तो इसको कहते हैं पत्तों की खाद। इन तीनों में से जो भी चीज़ हो आप 50% इसको मिट्टी के अंदर ऐड करें। जब वो मिट्टी तैयार होगी तो आप उसको हाथ में पकड़ के देखें, आपको खुद फीलिंग आएगी कि ये इतनी अच्छी सॉफ्ट मिट्टी है और मज़ेदार मिट्टी है जिसके अंदर पौधा भी हैप्पीली ग्रो करता है। तो ये आपने मिट्टी को जहन में रखते हुए इसकी जो कंपोजिशन है, मैं हमेशा कहता हूँ everything is fair in love war and gardening. तो ये आप कोई भी चीज़, तीनों चीज़ें ऐड कर सकते हैं, इनमें से एक चीज़ ऐड कर सकते हैं। अगर आपने गोबर यूज़ करना है, ज़्यादा क्वेश्चन होता है जी हमारे पास गोबर अवेलेबल है। गोबर के बारे में याद रखें, जो ताज़ा गोबर होता है लाइट ब्राउन कलर का, ये समझ लें कि पौधों के लिए ड्राई फ्रूट है। जिस तरह dry fruit general language, general understanding में हम कहते हैं कि ये गर्म तासीर होती है, पौधों के लिए भी यही होती है। अगर आप ज़्यादा डाल देंगे तो उससे पौधे जल जाते हैं, उसकी जड़ें बारीक बारीक जो होती हैं वो जल जाती हैं। और यही गोबर अगर डीकम्पोज हुआ हुआ एक साल पुराना हो तो इसका डार्क ब्राउन या ब्लैकिश ब्राउन इसका कलर हो जाता है या सम टाइम ब्लैक हो जाता है। तो जितना डार्कर कलर कलर होगा उतना ही ये अच्छा होगा। ये भी आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन जो भी चीज़ ऐड करें आपने हाथ हौला रखना है, यानी कि उसको थोड़ा ऐड कर लें, बाद में ऐड की जा सकती है, लेकिन अगर ज़्यादा आप ऐड कर बैठेंगे तो उससे नुकसान ये होगा कि आप उसमें से निकाल नहीं सकते। ये हो गया मट्टी। दूसरी चीज़ है जी वाटरिंग। वाटरिंग आपने अंडरस्टैंड करना है कि पौधे को पानी कितना चाहिए। मैं हमेशा कहता हूँ कि जब हमें ज़रूरत होती है तो हम पानी मांग के पी लेते हैं, तो पौधा भी पानी मांगता है। आपने सिर्फ पौधे को अंडरस्टैंड करना है, उसकी नीड कैसे होगी। पत्ता जो पौधा है वो अपने पत्तों को मुरझा देगा, इसका मतलब उसको पानी की कमी है। पानी की ज़्यादती भी मुरझा देती है, लेकिन वो हमें पता होता है कि हम पानी इसको कितना दे रहे हैं। अच्छा, दूसरी चीज़ है जी, पानी आपने थोरो वाटरिंग करनी है। मसलन ये गमला है, इस गमले की अंदर अगर हमें पता है कि ये एक कप है तो इसके अंदर एक कप पानी ही आना चाहिए, और अगर इसमें मट्टी हो तो चलें इससे आधा आ जाएगा। अगर हम थोड़ा सा एक गिलास या दो गिलास पानी बारह इंच के पॉट को या दस बाई ग्यारह इंच के ग्रो बैग को, जिसमें इतनी सारी कोई बीस बाईस किलो मट्टी होती है, उसमें डालेंगे तो हमें विजुअली तो ऐसा लगेगा कि ऊपर वाली जगह पे पानी आ गया है, गीली हो गई है, लेकिन उसको नीचे तक पूरी मट्टी को गीला करना है। इससे क्या फ़ायदा होता है? ज़रा नम हो तो ये मट्टी बड़ी ज़रख़ेज़ है, साकी वाकई ये फैक्ट है। मट्टी को ज़रख़ेज़ी के लिए नमी चाहिए, और नमी कैसे होगी? आप इतना पानी दें कि पानी नीचे तक जाए और उसके बाद जो एक्सेसिव वाटर है ड्रेन हो जाए, जिस तरह वेल ड्रेनिंग सॉइल की मैंने बात की है। और ये आपने इंटेलिजेंटली इसको वाटरिंग करनी है। अब पानी कब देना है, कितने दिन के बाद देना है, ये कोई असूल नहीं है, ये कोई रूल नहीं है। आपने पौधे को देखना है। देखें आपकी मिट्टी का टेक्सचर है, अगर आपने उसके अंदर कोकोपीट ऐड की है पानी की रिटेंशन और बेहतर हो जाएगी। अगर वो आप सिर्फ मिट्टी यूज़ कर रहे हैं, भालू मिट्टी, उसके अंदर पानी एक दिन बाद ड्रेन हो जाएगा और खुश्क हो जाएगी। तो आपने ख़ुद विजुअलाइज़ करना है, देखना है कि मिट्टी ऑलरेडी गीली है, चाहे चार दिन या पाँच दिन पानी ना देना पड़े आपने नहीं देना। और अगर पौधे को दो दफ़ा भी एक दिन में ज़रूरत पड़ती तो आपने देना है। तो attach yourself with the soil and plant कि उसकी नीड आपने फील करनी है। एज ए थंब रूल आप ये देखें कि गमले के ऊपर जो मिट्टी होती है उसको अगर आप थोड़ा सा उंगली से खोद के देखें तो उसकी तकरीबन ऊपर वाली एक से डेढ़ इंच जो सॉइल है वो अगर ड्राई हो गई है, इसका मतलब है उसको आप पानी चाहिए। पानी आपने स्लो देना है। अगर पानी आप लेट से दो गिलास डाला है, वो पानी थोड़ी देर के बाद जज्ब हो जाएगा नीचे, फिर आप और डाल दें, फिर और आपने उस वक्त तक उसको वाटरिंग करनी है जब तक वो नीचे ड्रेन नहीं हो जाता, ड्रेनेज होल से पानी निकलना नहीं। जब ये हो गया तो इसका मतलब आपने पूरे पौधे को, उसकी पूरी मिट्टी को गीला कर दिया और बेहतरीन आपकी वाटरिंग हो गई है। अब नेक्स्ट वाटरिंग कब करनी है? उस वक्त जब पानी, जब वो मिट्टी है वो खुश्क होगी, उसके बाद यही थोरो वाटरिंग आपने करनी है। ये प्रोसेस आप दोहराते रहें। तीसरी चीज़ है जी फर्टिलाइज़र। फर्टिलाइज़र जब आप ये वाली जो कंपोजिशन मैंने मिट्टी की बताई है, तीन चीज़ें, rich, well draining and soft, ये कंपोजिशन आप तैयार करेंगे तो इनिशियली जब तक बीज ग्रो होता है, पनीरी टाइप पनीरी बनती है, दो तीन इंच के पौधे हो जाते हैं और वो अपने आप को स्टैब्लिश करते हैं, किसी फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है।
जब पौधा फूल और फल पे आएगा तो उस वक्त उसको खुराक की ज़रूरत होगी, क्योंकि उसने जो मिट्टी के अंदर न्यूट्रिएंट्स थे, जो खुराक थी, वो कंज्यूम कर दिया। आपने क्या डालना है? वेजी मिक्स में हमेशा आपको प्रमोट करता हूँ, उसके अंदर micro nutrients and macro nutrients वो सारे मौजूद होते हैं जो पौधे को नशो नुमा के लिए चाहिए होते हैं। तो एक पौधे को दो चम्मच फर्टिलाइज़र चाहिए होती है बीस दिन के बाद। लेट से आपके पास दस बाई ग्यारह इंच का ग्रो बैग है, आपने उसके अंदर चार चम्मच फर्टिलाइज़र डाल के उसको फिर थोरो वाटरिंग करनी है। इसका मतलब ये हुआ कि आपने पानी लगाने से पहले जब आपको वाटरिंग की नीड हो पौधे को, उस वक्त आपने उसको फर्टिलाइज़ करना है, ताकि जब पानी डालें तो वो नीचे तक खुराक उसकी चली जाए, फर्टिलाइज़र होगी। तीसरी चीज़ क्या थी जी कि सीड सीड को सोक क्यों करते हैं और कौन कौन से सीड को करते हैं। धनिया ले लें, पालक ले लें, मेथी ले लें। आप देखें इनकी अपेरेंटली जो ऊपर स्किन होती है बड़ी होती है, हार्ड होती है। तो अगर आप उसको पानी में सोक करके रख देते हैं, तीन से चार घंटे भी सोक कर देंगे तो वो नरम हो जाता है और जब मिट्टी में डालेंगे तो उसको स्प्राउट करने में, यानी कि उसमें से पौधा बाहर आने में हेल्प आउट होगा। ज़रूरी नहीं है किसी भी पौधे को, किसी भी पौधे के बीज को सोक करना, लेकिन अगर आप सोक कर देंगे तो it will help in better and speedy germination. तो ये आपने उसका ख्याल रखना है कि उसको करना है। एक और चीज़ मैं ऐड करता चलूँ जो कि बहुत सारे क्वेश्चंस लोगों ने मेरे से क्वेश्चन पूछे हैं, वो ये कि जो बीज से बीज फासला कितना होना चाहिए। मैं आपको इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। स्टे ट्यून्ड, अपना ख्याल रखिए, happy gardening.